क्या एक छोटा सा Cockroach परमाणु हमले से निकलने वाली रेडिएशन को झेल सकता है? ये मिथ कितना सही और कितना गलत है, चलो इस वीडियो में समझते हैं। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जब अमेरिका ने जापान में परमाणु बम गिराया था, उसके बाद कुछ रिपोर्ट में सामने आया कि बम गिरने के बाद भी वहाँ Cockroach मलबे में चलते हुए देखे गए थे। जब साइंटिस्टों ने Cockroach पे प्रयोग किया तो पाया कि दस हज़ार रेडॉन यूनिट्स की रेडिएशन को Cockroach आसानी से झेल सकता है, जबकि एक इंसान की मृत्यु के लिए एक हज़ार रेडॉन यूनिट रेडिएशन काफ़ी है। जब इन Cockroach को एक लाख रेडॉन यूनिट्स रेडिएशन में रखा गया तो ये मरने लगा, जो कि परमाणु अटैक से निकलने वाली रेडिएशन का दस गुना है। इससे साइंटिस्टों को पता चला कि Cockroach काफ़ी मात्रा में रेडिएशन का सामना कर सकता है, यानी परमाणु अटैक से निकलने वाली रेडिएशन का तो ये Cockroach आसानी से झेल सकता है, लेकिन इससे निकलने वाली तेज गर्मी के संपर्क में आने से ये Cockroach तुरंत ही मरने लगता है।